नमस्कार दोस्तों, मैं अर्श बाबुल आपका स्वागत करता हूँ हमारे Wolf Trade चैनल में। हमेशा की तरह मैं आपके साथ कुछ ना कुछ ऐसे कॉइन शेयर करता रहता हूँ जो आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट दे सकते हैं। जैसे कि इससे पहले मैंने आपके साथ मेटावर्स बेस्ड कॉइन्स शेयर किए हैं, लेकिन अभी जो सबसे बड़ी दिक्कत आ रही है कॉइन्स में, स्टेबल कॉइन्स में, वो आप भी जानते हैं कि यहाँ चेन्स अलग अलग हैं। जैसे कि कोई टी आर सी ट्वेंटी है, कोई ई आर सी ट्वेंटी है, कोई ओमनी चेन है, या फिर अगर हम बात करें सोलाना चेन है, पॉलीगॉन चेन, जिसकी वजह से क्रिप्टो करेंसीज को ट्रांजैक्ट करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है चेन्स अलग अलग होने की वजह से, और फीस भी बहुत ज़्यादा रहती है। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि अगर इस चीज़ के ऊपर कोई प्रोजेक्ट काम कर रहा है तो वही मोस्ट एडवांस प्रोजेक्ट्स में से एक होगा, और उसी का कॉइन आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं जो आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट दे सकता है। अगर आपको बाकी ऑल्ट कॉइन्स के अपडेट्स चाहिए तो आप हमारे साथ टेलीग्राम के ऊपर जुड़ सकते हैं, at the rate Wolf Trade official search कर सकते हैं, या फिर आपको लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, तो उसके ऊपर क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। आज हम बात करेंगे DEUS Finance के बारे में, जो ऑलरेडी अपने आप में पहले से बहुत बड़ा और स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट है। करंटली ये सपोर्ट कर रहा है मल्टी चेन्स को साइमल्टेनियसली, खुद का एक यूनिफाइड ब्रिज बनाया हुआ है जिसमें इथेरियम, पॉलीगॉन, एवलांच, इसी के साथ बाइनेंस, हॉबी, ये सभी चेन्स को इकट्ठा मिलाकर एक नया ब्रिज बनाया गया है जिसके द्वारा ट्रांजैक्शंस बहुत ही सीमलेस रहने वाली हैं। तो हमेशा अगर आप कोई भी कॉइन चूज़ करते हैं, कोई भी प्रोजेक्ट चूज़ करते हैं जिसमें आप इन्वेस्ट करते हैं, तो उसका रोड मैप ज़रूर चेक करें या फिर उसका यूज़ केस क्या है ये हमेशा चेक करें, क्योंकि उसी के बेसिस पर प्रोजेक्ट आगे काम करता है। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें इस वक्त पॉलीगॉन की, तो पॉलीगॉन इस वक्त इथेरियम को मल्टी चेन इकोसिस्टम में कन्वर्ट कर रहा है एक सिक्योर्ड लेयर टू लाकर। यही कारण है कि बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पॉलीगॉन के साथ हमेशा इंटीग्रेट करते रहते हैं और वही प्रोजेक्ट्स बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं। बिल्कुल वैसे जो DEUS Finance है बहुत ही एडवांस प्रोजेक्ट है, ये भी एक दाव है जो next generation market place generate कर रहा है डिसेंट्रलाइज्ड फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए, और इसी के साथ ये इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करेगा थर्ड पार्टी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स को। एंड सबसे बड़ी चीज़, ये वेब थ्री के ऊपर काम कर रहा है, और जो भी प्रोजेक्ट्स मैंने आपको पहले बताया कि जो वेब थ्री के ऊपर काम कर रहे हैं उसके साथ हमेशा जुड़ के रहें, उसके जो अपने खुद के गवर्नेंस टोकन्स हैं, जो, जो भी कॉइन है उनको हमेशा बाय करके रखें। तो अभी सबसे बड़ी चीज़ जो देखी मैंने वो है कि DEUS Finance पॉलीगॉन के ऊपर काम कर रहा है। पॉलीगॉन और DEUS Finance यहाँ रेगुलर बेसिस पर ए एम एस भी करते रहते हैं। करंटली इस कॉइन की वैल्यू पैंतालीस डॉलर के आसपास चल रही है। ऑल टाइम हाई अगर हम वन ईयर की बात करें तो यहाँ सेवेंटी वन, सेवेंटी टू डॉलर तक ये ऑलरेडी पहुंचा है। और डिटेल से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आपके कहाँ से मिलेगा। Quickswap के ऊपर आप या पॉलीगॉन या फिर मैटिक के बदले में कॉइन्स बाय कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप यहाँ देखोगे हंड्रेड मैटिक के बदले मुझे थ्री पॉइंट सेवन कॉइन्स मिल जाएंगे। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा जो हमें मिलेगा वो यही है कि यहाँ फीस बहुत कम रहने वाली है। लेकिन अगर आप इथेरियम चेन के ऊपर बाय करना चाहते हैं या फिर इथेरियम के बदले में, तो यहाँ आप एक इथेरियम के बदले में करीब एक सौ तीन DEUS Coins ले सकते हैं।
तो ये प्रोजेक्ट ऐसा नहीं है कि आगे आने वाले समय में डेवलप होगा, बल्कि ऑलरेडी इसका खुद का एक स्वैप भी आ चुका है। एंड मोस्ट एडवांस चीज़ जो मैंने इस प्रोजेक्ट की देखी है वो ये कि इसका एक डिसेंस देखा है जो cross chain decentralise stock exchange है। शायद आज तक का एक ऐसा पहला डिसेंट्रलाइज स्टॉक एक्सचेंज है और इसी के साथ जिसके ऊपर आपको ना तो साइन अप चाहिए ना केवाईसी चाहिए और इसी के साथ ये एज ए वेब थ्री काम कर रहा है। तो स्टॉक एक्सचेंज आज तक हमने देखे हैं जितने भी स्टॉक एक्सचेंज है पूरी दुनिया में वो सभी के सभी रेगुलेटेड हैं या फिर वो अंडर किसी न किसी अथॉरिटी काम कर रहे हैं। लेकिन ये डिसेंट्रलाइज होने के साथ साथ क्या है कि टोटली अनबायस्ड रहने वाला है, बिना किसी कंट्रोल के चलने वाला है। यही कारण है कि हम DEUS को एएमएम भी बोल सकते हैं, यानी कि ऑटोमेटेड मार्केट मेकर भी बोल सकते हैं। एंड एक और अच्छी चीज़ जो मैंने देखी है DEUS Finance की, तो यहाँ आपको स्टेबल कॉइन्स के ऊपर बहुत अच्छी अर्निंग मिल सकती है। तो अगर आप ट्रेडिंग नहीं करना जानते या फिर ट्रेडिंग नहीं करना चाहते तो आप यहाँ DEUS कॉइन्स या फिर डे कॉइन जो इसका अपना खुद का एक स्टेबल कॉइन है उनको स्टे करके बहुत अच्छी अर्निंग पा सकते हैं। तो यहाँ आप देखोगे डे यूएसडीसी पर आपको 50% एपीवाई मिलेगा, डे DEUS पर आपको 100% एपीवाई मिलने वाला है। DEUS ईथ के ऊपर आपको 50% एपीवाई मिलेगा। 100% की बात करें तो शायद ऐसे बहुत कम प्लेटफॉर्म्स होंगे जहाँ आपको इतना ज़्यादा एपीवाई मिल रहा है। तो अगर आप इसको पैंतालीस डॉलर पे बाय करते हैं तो शायद आपको एक बार लगेगा कि एक हाई प्राइस पे बाय किया, लेकिन ये प्रोजेक्ट इतना स्ट्रांग है कि इसकी पोटेंशियल यहाँ से 2 गुना, 4 गुना, 5 गुना से लेकर 10 गुना तक की है। इसके पीछे मेन रीज़न ये है कि ये कंटिन्यूसली डेवलप हो रहा है, तो यहाँ next generation financial instruments create किए जा रहे हैं। इसका DEUS का वर्जन 2 ऑलरेडी आ चुका है जो कि अपोलो के नाम का है। इसके बाद वी थ्री एथीना लाएगा, वी फोर वुल्कैन लाएगा और DEUS जनरेशन 2 एवोल्यूशन आने वाला है इसके बाद, जो वर्जन फिफ्थ रहने वाला है। तो अपोलो वर्जन 2 के साथ ही अपना खुद का कॉइन लेकर आए हैं जो डे के नाम से DEI, जो क्रॉस चेन स्टेबल कॉइन है, यानी कि सिर्फ एक यूनिफाइड ब्रिज के ऊपर काम करने वाला है। इसी के साथ आप अपने डे यानी कि स्टेबल कॉइन्स को फार्म कर सकते हैं और उसके ऊपर बहुत ज़्यादा आपको एपीवाई मिलने वाली है। तो ऐसे जब एथीना वर्जन 3 आएगा, ऑटोमेटेड काउंटर ट्रेडिंग शुरू हो जाएगी और भी कई सारे अपडेट्स आएंगे, जैसे कि ऑप्टिमाइज किया जाएगा एपीवाई को और कीपर बॉट्स आने वाले हैं। वी फोर में यहाँ रेफरल सिस्टम इंट्रोड्यूस कर दिया जाएगा। तो आई थिंक अगर आप अभी से डे कॉइन्स को या फिर DEUS कॉइन्स को बाय कर लेते हैं तो जब रेफरल सिस्टम आएगा तो आपको और भी ज़्यादा अर्निंग मिलने वाली है और ये अर्निंग ऑटोमेटेड रिवॉर्ड्स रहने वाले हैं जैसे ही आप किसी को भी रेफर करोगे। वर्जन फिफ्थ होगा जो बहुत बड़ा एवोल्यूशन होगा। क्रिप्टो लेवरेज ट्रेडिंग आ जाएगी, स्टॉक लेवरेज ट्रेडिंग भी यही सिस्टम प्रोवाइड करने वाला है एंड यहाँ स्टॉप लिमिट ऑर्डर्स भी अवेलेबल हो जाएंगे। आई मीन टू से कि यहाँ DEUS अपना खुद का एक्सचेंज ही लेकर आने वाला है। तो अगर आप अपने स्टेबल कॉइन्स यानी कि DEI कॉइन्स को यहाँ एज ए लिक्विडिटी प्रोवाइड करते हैं तो स्टेकिंग करने के बाद आपको यहाँ बहुत बड़ा एपीवाई मिलता है। इसी के साथ जो मुझे एक्सपेक्टेड है वो ये है कि इसके ऊपर और भी कई सारे रिवॉर्ड्स मिल सकते हैं, क्योंकि जब भी एक्सचेंज लॉन्च होती है या फिर नए अपडेट्स आते हैं तो उसकी वजह से हमें होल्डर्स को और भी बहुत कुछ मिलता है। तो हमें पैंतालीस डॉलर का कॉइन क्यों बाय करना चाहिए, ये मैंने आपको समझाने की पूरी कोशिश करी है। लेकिन यहाँ एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि ये एक्चुअल में थर्ड पार्टी प्लेटफॉर्म्स को बिल्ड करने के लिए सर्विस देता है।
जैसे कि अगर हम बात करें डिसिंथ्स की, तो ये भी एक थर्ड पार्टी है जिन्होंने अपना इंफ्रास्ट्रक्चर DEUS के ऊपर बिल्ड किया है। और वैसे मैंने आपको बताया कि ये पॉलीगॉन के ऊपर काम कर रहा है, इथेरियम के ऊपर भी, इसी के साथ और भी कई सारी चेन्स यहाँ यूज़ करी जाएंगी। हमारा जो अल्टीमेट एक मकसद है, यानी कि यहाँ फीस कम लगे, स्केलेबिलिटी बहुत ज़्यादा हो, तो ये ऑलरेडी पूरा हो रहा है पॉलीगॉन चेन के द्वारा। तो DEUS Finance सिक्योर है और एक वेरीफाइड है, डिसेंट्रलाइज्ड क्लियरिंग हाउस काम कर रहा है। तो जितने भी आपको यहाँ रिवॉर्ड्स मिलेंगे वो भी DEUS में मिलने वाले हैं। तो लिंक्स मैं कुछ आपके साथ शेयर कर दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप भी एक बार DEUS Finance को ज़रूर चेक करना। जो मुझे लग रहा है ये अभी टोटली undervalued कॉइन है, इसकी वैल्यू जो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ जो एक्चुअल होनी चाहिए, तो ये बाइनेंस को कम्पीट कर सकता है और जल्दी हंड्रेड वन फिफ्टी डॉलर ईजिली पहुँचने वाला है। हालांकि मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहा हूं, लेकिन अपनी रिसर्च एक बार DEUS Finance के ऊपर ज़रूर करना और डेई टोकन के ऊपर भी करना, जो कि इसका खुद का एक स्टेबल कॉइन है जिसके ऊपर आपको यहाँ हंड्रेड परसेंट ए पी वाई मिल सकती है। तो इतना ही था आज के इस वीडियो में, और भी कई सारे अपडेट्स मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ हमारे टेलीग्राम के ऊपर at the rate Wolf Trade official, join जरूर कर लेना। बाकी ऑल्ट कॉइन्स की अपडेट्स आपको वहीं मिलने वाली हैं। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करते हुए हमारे चैनल Wolf Trade को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आप तक सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। Stay tuned, Wolf Trade signing off.